दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube channel VA Technical में स्वागत है। दोस्तों आज की इस video में बताऊंगा कि अपने video के लिए thumbnail kaise bana सकते हैं, अपने video के लिए अच्छे से अच्छा thumbnail kaise क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों जितने भी बड़े-बड़े यूट्यूबर हैं और क्रिएटर हैं वो सभी लोग pixellab से ही अपने thumbnail को क्रिएट करते हैं, जिससे उनके video में अच्छे खासे व्यू आते हैं। दोस्तों आप कितना भी अच्छा video को क्रिएट कर लें, बना लें, जब तक आपका thumbnail अच्छा नहीं रहेगा तब तक आपका video पे लोग क्लिक नहीं करते हैं, तब तक आपके video को लोग देखते नहीं हैं, आपका video वायरल भी नहीं होता है और आपके video में व्यू भी नहीं आते हैं, जिससे आपका चैनल ग्रो नहीं हो पाता है। दोस्तों आप सभी से निवेदन है कि video को पूरा देखिएगा, इसकी बिल्कुल मत कीजिएगा। और दोस्तों अगर video पसंद आए तो video को लाइक कर दें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें, जिससे जो भी video हम बनाएं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे। दोस्तों आपको ले चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर।
दोस्तों आपको pixellab एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। pixellab का एप्लीकेशन कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। दोस्तों उसके बाद आपको youtube thumbnail के लिए साइज को सेट करना है। साइज को सेट करने के लिए आपको दाएं साइड में सबसे ऊपर थ्री डॉट का ऑप्शन दिखाई देगा। दोस्तों आपको थ्री डॉट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको इमेज साइज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको कस्टम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे youtube thumbnail वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको न्यू टेक्स्ट का ऑप्शन दिखाई देगा। आपको यहाँ पर डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको इसे डिलीट कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको कलर का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों अगर आपको कलर को चेंज करना होगा तो आप यहाँ से किसी भी कलर को चेंज कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको सिंगल कलर चाहिए तो आपको कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो आप यहाँ से सिंगल कलर को सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको डबल कलर चाहिए तो आपको ग्रेडियंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आप यहाँ से डबल कलर को सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों जैसे मैं इस वाले कलर को सिलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद आपको सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको एक शेप लेना है। शेप लेने के लिए आपको इस प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे शेप का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको शेप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आप देख सकते हैं कि मैंने एक शेप ले लिया है। शेप को लेने के बाद आपको इसी तरह से खींच के बड़ा कर लेना है। दोस्तों उसके बाद आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको राइट साइड में ले जाएंगे तो आपको यहाँ पे इरेजर का ऑप्शन दिखाई देगा। दोस्तों आपको इरेजर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। दोस्तों उसके बाद आपको सेकंड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको कुछ इस तरह से करना है, आपको इसी तरह से कर देना है। करने के बाद आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
दोस्तों उसके बाद आपको खींच के आपको इसी तरह से बड़ा कर लेना है। बड़ा करने के बाद आपको लाकर यहाँ पे सेट कर देना है। दोस्तों अगर आपको बॉर्डर लगाना है, बॉर्डर लगाने के लिए आपको स्ट्रोक्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे इनेबल का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इनेबल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आप यहाँ पे जिस भी कलर का बॉर्डर लगाना चाहते हैं आप यहाँ से उस कलर का बॉर्डर लगा सकते हैं। दोस्तों हमें येलो कलर का बॉर्डर लगाना है तो आपको येलो कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको थोड़ा ऊपर ले जाना है। दोस्तों आप यहाँ से अपने बॉर्डर को पतला या मोटा कर सकते हैं। उसके बाद आपको सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको इसे लॉक करना है। लॉक करने के लिए आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको लॉक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है तो यह ऑप्शन लॉक हो जाएगा। उसके बाद आपको फिर से इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको फिर से एक शेप लेना है। शेप लेने के लिए आपको इस प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको शेप वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको शेप को इसी तरह से बड़ा कर लेना है। बड़ा करने के बाद आपको थोड़ा रोटेट कर देना है। रोटेट करने के बाद आपको लाकर यहाँ पे सेट कर देना है। दोस्तों आपको इसी तरह से सेट कर देना है। दोस्तों सेट करने के बाद आपको यहाँ पे टू बैक का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको टू बैक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको इसे लॉक कर देना है। लॉक करने के लिए आपको लॉक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे लॉक का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको लॉक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है तो यह ऑप्शन लॉक हो जाएगा। दोस्तों उसके बाद आपको फिर से इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको एक इमेज लेना है। इमेज लेने के लिए आपको इस प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे फ्रॉम गैलरी का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको फ्रॉम गैलरी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपकी गैलरी ओपन हो जाएगा। दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरी गैलरी ओपन हो गया है। दोस्तों आप जिस इमेज का इस्तेमाल अपने thumbnail में करना चाहते हैं उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा इमेज यहाँ पे आ गया है। उसके बाद आपको लाकर इसी तरह से सेट कर देना है। दोस्तों इसके बाद आप राइट साइड में मूव करेंगे, आपको यहाँ पे कलर फिल्टर का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको कलर फिल्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आपको यहाँ पे ब्राइटनेस को आपको बढ़ा लेना है। उसके बाद आपको सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों अगर आप बॉर्डर लगाना चाहते हैं अपने इमेज पे तो आपको स्ट्रोक्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको इसे इनेबल कर लेना है। दोस्तों आप यहाँ पे जिस कलर का बॉर्डर लगाना चाहते हैं आप यहाँ से उस कलर का बॉर्डर लगा सकते हैं। उसके बाद आपको सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों इसके बाद आपको इसे लॉक करना है। लॉक करने के लिए आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपको लॉक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है तो यह ऑप्शन लॉक हो जाएगा। उसके बाद आपको फिर से इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको लिखना है। लिखने के लिए आपको टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे टेक्स्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको यहाँ से कट कर देना है। दोस्तों अगर आपको हिंदी में लिखना है उसके लिए आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, हिंदी में हो जाएगा। दोस्तों उसके बाद आपको लिख देना है पाँच मिनट में पाँच मिनट में। उसके बाद आपको ओके कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको इसे बड़ा कर लेना है। दोस्तों अगर आपको इसका फ़ॉन्ट को चेंज करना होगा तो आपको राइट साइड में मूव करेंगे, आपको यहाँ पे फ़ॉन्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको फ़ॉन्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे बहुत प्रकार का फ़ॉन्ट दिखाई दे रहा है। दोस्तों आप किसी भी फ़ॉन्ट का इस्तेमाल आप अपने thumbnail में कर सकते हैं। उसके बाद आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको इसे थोड़ा छोटा कर लेना है। छोटा करने के बाद आपको इसे लाकर यहाँ पे सेट कर देना है। दोस्तों आपको फिर से टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से कट कर लेना है। दोस्तों आपको लिखना है ऐसा। दोस्तों ऐसा लिखने के बाद आपको ओके कर देना है। दोस्तों अगर आपको साइज़ को बड़ा करना है तो आपको साइज़ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आप यहाँ से अपने साइज़ को बड़ा या छोटा कर सकते हैं। उसके बाद आपको सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको लाकर यहाँ पे मूव कर देना है। दोस्तों उसके बाद अगर आपको कलर को चेंज करना होगा तो आपको कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको येलो कलर वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करके आपको ओके कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको इसे थोड़ा छोटा कर लेना है। छोटा करने के बाद आपको पोजीशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आपको यहाँ पे लाकर आपको इसी तरह से सेट कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आप इसकी साइज़ को थोड़ा आप छोटा कर लीजिए जिससे और अच्छा लगे देखने में। उसके बाद आपको फिर से पोजीशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आपको लाकर इसी तरह से सेट कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको इसकी फ़ॉन्ट को चेंज कर लेना है। उसके लिए आपको फ़ॉन्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आपको यहाँ पे किसी भी फ़ॉन्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको इन दोनों को लॉक कर देना है। उसके बाद आपको फिर से इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको फिर से टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आपको फिर से एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आपको यहाँ से कट कर देना है। दोस्तों आपको इंग्लिश में लिखने के लिए आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो यह ऑप्शन इंग्लिश हो जाएगा। दोस्तों आपको लिखना है यूट्यूब। दोस्तों यूट्यूब लिखने के बाद आपको ओके कर देना है। उसके बाद आपको लाकर यहाँ पे छोड़ देना है। दोस्तों आपको थोड़ा बड़ा कर लेना है। दोस्तों बड़ा करने के बाद आपको इसकी जो है कलर को चेंज कर लेना है। उसके लिए आपको कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको रेड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको लाकर इसी तरह से सेट कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको इसके फ़ॉन्ट को चेंज कर लेना है। उसके लिए आपको फ़ॉन्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको किसी फ़ॉन्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको फ्रॉम गैलरी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आपको यहाँ पे यूट्यूब का पीएनजी को ले लेना है। दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरी गैलरी ओपन हो गया है। दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पीएनजी दिखाई दे रहा है। आपको पीएनजी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरा यूट्यूब का पीएनजी ओपन हो गया है। तो इसे छोटा कर लेना है। आपको यहाँ पे पोजीशन का ऑप्शन दिखाई देगा। आपको पोजीशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको पोजीशन की मदद से आपको इसे सेट कर लेना है। दोस्तों आप इसी तरह से सेट कर सकते हैं।
दोस्तों उसके बाद आपको जूम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, आपको इसे जूम कर लेना है। जूम करने के बाद आपको फिर से फिर से आपको जूम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको इसे थोड़ा रोटेट कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर से आपको जूम वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको इसे छोटा कर लेना है, मतलब फिट कर लेना है। फिर से आपको जूम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आपको फिर से पोजीशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको इसे पोजीशन में कर लेना है अच्छे से। दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरा अच्छे से सेट हो गया है। उसके बाद आपको सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको इसे लॉक कर देना है। उसके बाद आपको फिर से इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको फिर से टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से कट कर देना है। दोस्तों आपको लिखना है थंबनेल्स। दोस्तों आपको thumbnail से लिखने के बाद आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको थोड़ा जूम कर लेना है। दोस्तों उसके बाद आपको इसकी फ़ॉन्ट को चेंज कर लेना है। उसके लिए आपको फ़ॉन्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आपको किसी भी फ़ॉन्ट को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको thumbnail के कलर को चेंज कर लेना है। उसके लिए आपको कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे बहुत प्रकार का कलर दिखाई दे रहा है। उसके बाद आपको किसी एक कलर को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको लाकर इसी तरह से सेट कर देना है। दोस्तों अगर आपको फिर से दोबारा कलर को चेंज करना होगा, फिर से आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर से आपको कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर से आप यहाँ से किसी भी कलर को सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको इसे लॉक कर देना है। दोस्तों आपको फिर से इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको फिर से टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों अगर आपको हिंदी में लिखना है तो आपको हिंदी में लिखने के लिए आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आपको लिखना है kaise banaye। दोस्तों kaise banaye लिखने के बाद आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको थोड़ा जूम कर लेना है। दोस्तों उसके बाद आपको इसकी फ़ॉन्ट को चेंज करना है। चेंज करने के लिए आपको फ़ॉन्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पे फ़ॉन्ट का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। दोस्तों आपको किसी भी एक फ़ॉन्ट को सिलेक्ट करके आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों अगर आपको बोल्ड करना होगा तो आपको स्टाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको बोल्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो आपका फ़ॉन्ट बोल्ड हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको इटैली में करना होगा तो आपको इटैली वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो आपका फ़ॉन्ट इटैली हो जाएगा। दोस्तों उसके बाद आपको सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों अगर आपको कलर को चेंज करना होगा तो आपको कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको एल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको सही वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको लाकर यहाँ पे सेट कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको लॉक करना है। लॉक करने के लिए आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको लॉक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो ये ऑप्शन लॉक हो जाएगा। उसके बाद आपको फिर से इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
दोस्तों फिर से आपको टेस्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ से कट कर देना है। उसके बाद आपको इंग्लिश में लिखना है। इंग्लिश में लिखने के लिए आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो यह ऑप्शन इंग्लिश में हो जाएगा। दोस्तों आपको लिखना है मोबाइल से। दोस्तों उसके बाद आपको ओके कर देना है। उसके बाद आपको लाकर यहाँ से मूव कर देना है। दोस्तों उसके बाद आपको जूम वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको इसे जूम कर लेना है। फिर से आपको जूम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आपको लाकर यहाँ पे इसी तरह से सेट कर देना है। थोड़ा आपको इसे खींच के बड़ा कर लेना है। जूम वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको इसे फिट कर लेना है। फिर से आपको जूम वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों फिर से आपको इसे लॉक करना है। लॉक करने के लिए आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको लॉक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो ये ऑप्शन लॉक हो जाएगा। आपको फिर से इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
दोस्तों आप देख सकते हैं कि मेरा youtube thumbnail बनके तैयार हो गया है। दोस्तों आप इसी तरह से बहुत ही आसानी से pixellab की मदद से आप अच्छे से अच्छा thumbnail बना सकते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा और अगर यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।